आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Bread roll की रेसिपी। ये एक बहुत ही परफेक्ट Party starter है। इसे अगर आपने कोई पार्टी या घर पर आया अचानक मेहमान तो बना लिया तो आपकी तारीफ तो पक्की है। इस स्नैक्स को बनाने में आपको बहुत ही कम समय लगेगा, साथ ही में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ही बनकर तैयार होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूँ पूनम और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल the perfect table में। तो सबसे पहले स्नैक्स को बनाने के लिए हमें चाहिए ब्रेड। तो यहाँ पर मैंने 4 से 5 ब्रेड स्लाइसेस ली है। ब्रेड आप कोई भी ले सकते हो। अब हम इन सभी ब्रेड्स के साइड्स को निकालकर अलग कर लेंगे। ये ब्राउन वाला पार्ट हमें नहीं चाहिए। इस कटे हुए स्लाइसेस को हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं, इसे सुखाकर हम इसे ब्रेड क्रम बना सकते हैं। तो यह देखिए चारों पांचों ब्रेड स्लाइसेस बनकर तैयार हैं। तो अब सबसे पहले एक ब्रेड स्लाइस लेकर हम इसे रोलर से रोल कर लेंगे ताकि ये फ्लैट हो जाए। फ्लैट होने से हमें इसे फोल्ड करने में आसानी होगी। तो यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्टली ये ब्रेड की स्लाइस रोल होकर तैयार है। तो इसे हम प्लेट के अंदर ले लेंगे। अब हम इसके ऊपर रख देंगे एक चीज़ स्लाइस। चीज़ स्लाइस रखना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप इतना चीज़ी नहीं खाना चाहते तो इसे अवॉइड कर सकते हो। अब हम इसके ऊपर लगा देंगे शेजवान सॉस। आप यहाँ पर कोई और सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हो। अब बीच में रख देंगे हम एक पनीर की स्लाइस और साथ ही में हम दोनों कॉर्नर्स को इसके पानी से थोड़ा सा वेट कर लेंगे ताकि आपस में चिपकने में आसानी हो। तो यहाँ देखिए हमने कॉर्नर्स को थोड़ा सा पानी लगा दिया है। अब हम हल्के हाथों से इसे टर्न करते हुए फोल्ड कर लेंगे और इसका एक रोल बनाकर हमें तैयार करना है। तो ये लीजिए रोल बनकर तैयार है। अब हाथों से हम इसे हल्के से प्रेस करते हुए इसका अच्छा रोल बना लेंगे। एक एक कर कर मैंने यहाँ पर सारे रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। इस तरह से रोल बनाकर आप एयर टाइट कंटेनर में फ्रीजर के अंदर 15 से 20 दिन रख सकते हो। जब चाहे तब इसे फ्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर हम इसे फ्राई करने से पहले थोड़ा सा स्लरी में डिप करेंगे। तो 2 टेबलस्पून मैदा और 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ले लेंगे। उसके अंदर थोड़ा सा नमक डालकर पानी के साथ इसका एक बैटर बनाकर तैयार करेंगे। हमें मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए। हम इसके अंदर Bread roll को डिप कर कर हम क्रम्बल कोटिंग करेंगे। तो उसलिए हमने इसका बैटर बनाया है मीडियम कंसिस्टेंसी का। तो यहाँ पर एक एक कर कर सारे ब्रेड के रोल को हम इस स्लरी के अंदर डिप करेंगे और एक प्लेट के अंदर इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने सारे रोल को एक एक कर कर इसके अंदर डिप कर कर ले लिया है। बहुत देर तक हमें इसे स्लरी में नहीं रखना है, नहीं तो ये सॉगी हो जाएगा। अब इसके ऊपर हम ब्रेड के क्रम्स डालेंगे और इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। आप यहाँ पर ब्रेड क्रम्ब की जगह पर कॉर्नफ्लेक्स को भी क्रश कर कर ले सकते हो। तो यहाँ देखिए हमारे सारे रोल बनकर तैयार है। ये पार्टी के लिए परफेक्ट स्टार्टर इसलिए क्योंकि हम इसे 6 से 7 घंटे पहले इस तरह से बनाकर रख सकते हैं और जब मेहमान आते हैं तब हम इसे डीप फ्राई कर लेंगे तो ये स्नैक्स बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हमने ऑयल को गर्म रख लिया है। अब हम एक एक कर कर सारे रोल्स इसके अंदर डाल देंगे। यहाँ पर मैंने इसे डीप फ्राई किया है। आप चाहो तो इसे एयर फ्रायर में भी कर सकते हो या फिर आप इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने इसे डीप फ्राई कर लिया है लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर। हम सभी तरफ से अच्छे से इसे डीप फ्राई कर कर ब्राउन कलर आने देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे थोड़ा सा चला लिया है, बिल्कुल टर्न करते हुए हल्के से हम इसे ब्राउन होने देंगे सभी तरफ से। और ये लीजिए बहुत ही परफेक्टली इसके ऊपर कलर आ चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। हम इसे डीप फ्राई करने के बाद एक एक कर कर निकाल लेंगे और टिश्यू पेपर के ऊपर रख देंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। पर हमने यहाँ पर इसे ब्रेड क्रम्ब से कोट किया है तो इसके अंदर बहुत ही कम ऑयल रहता है। तो यहाँ पर हमने इसे एक एक कर कर निकाल लिया है और चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने इसे सर्व किया है टोमेटो केचप के साथ। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो या फिर आपके पास कोई और डिप है तो उसके साथ भी आप इसे प्रेजेंट कर सकते हो। आप इसकी प्लेटिंग करते हुए अगर इसे लॉलीपॉप की तरह बताना चाहते हैं तो इस तरह से एक स्टिक ले लीजिए और इसके अंदर डालकर इस तरह से आप इसकी प्लेटिंग कर सकते हो। तो ये लीजिए हमारे ब्रेड लॉलीपॉप बनकर तैयार हो चुके हैं। तो कैसे लगी आज की हमारी Bread roll की रेसिपी हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हाँ, आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह एक नए रेसिपी के साथ। Thank you so much.